नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? अच्छे हो? बहुत अच्छा. तो आज हम कौन सा विशे सिखेंगे बच्चों? हाँ, आपका प्रिय विशय हिंदी. तो बच्चों, हिंदी में हम क्या सिख रहे है? वाणमाला. और वाणमाला में हमने स्वर सीख लिए हैं और हम व्याणजन सीख रहे हैं. और व्यांजन में भी हमने बहुत सारे व्याणजन सीख लिए हैं, है transfers और मुझे बता है, आप सब गर पर हर रोज ये बोलते हो, इसकी प्रेक्टिस करते हो है ना, तो हमने कहां से तक वंजिन सीखे हैं, कर से कभुतर से लेकर या से यग में तक के वंजिन सीख लिये हैं, तो आज हम कौन सा वंजिन सीखेंगे, र, ये कौन सा वंजिन है, र, र से राचा, तो आज हम सीखेंगे, र, तो आज हम सीखेंगे, र, और बच्चों, देखो, रत में कौन बैठा है? हाँ, रसे राजा, रसे राजा, ये है राजा और क्या होगा रसे? रसे रस्सी, क्या होता है रसे रस्सी? और क्या होगा रसे? रसे रस्गुला, ये है रस्गुला तो अब हम क्या सिखेंगे बच्चो रसे राजा कैसे लिखा जाता है तो देखो यहाँ पर आपको कुछ आकृति या कुछ रेखाय दी गई है तो इसी रेखाओ के अनुसार हमें लिखना है कैसे रेखेंगे? चली सुरू करते हैं हमें उपर से शुरू करते हुए एक छोटी सी वक्ररेखा बना देनी है इस प्रकार से और ये उपर से शुरू करके ये वक्ररेखा को नीचे की ओर ले जाते हुए यहाँ पर थोड़ा सा मोड लेकर एक छोटा सा गोला बना देना है आईए देखते हैं फिर से क्या करना है उपर से सुरू करते हुए एक छोटी सी वक्ररेखा बनानी है उसे उपर की और मोड लेते हुए एक छोटा सा गोला बना देना है और फिर वो गोले को जोडते हुए नीचे की और एक तीरची रेखा बना देनी है इस प्रकार ठीके बचो देखो अगें वक्र रेखा उसे जोड़ते हुए एक छोटा सा गूला उपर की तरफ उसे नीचे की तरफ ले चाते हुए एक तीर्छी रेखा बना देनी है और हिंदी अक्षे में क्या करना है उपर की ओर आड़ी रेखा तो इसी प्रकास से हमें र से रत र से राजा लिखना है तो अब हम क्या करेंगे र से राजा हमारी हिंदी की पुस्तक में लिखेंगे देखो यहाँ पर क्या लिखा है ट्रेस एंड राइट र इसका मतलब है बिंदो के उपर लिखो र तो यहाँ पर आपको बिंदो यह दिये गए है और आपको बिंदू के उपर रसे राजा लिखना है और बिंदू के उपर रसे राजा कैसे लिखा जाता है यह मैंने आपको सिखा दिया तो इसी प्रकार से यह पूरा पढ़ना आपको बिंदू के उपर रसे राजा लिखना है तो देखो बच्चो यहाँ पर दूसरे पढ़ने में क्या लिखा है speak and write speak and write रहो इसका मतलब है बोलो और लिखो रहो तो देखो बच्चो यहाँ पर आपको चार रेखाएं दी गई है और हमें पहले क्या करना है बिंदों के उपर एक बार पुर्णा वर्तन करना है तो हम कहां से शरू करेंगे बच्चो दूसरी रेखा से क्या करना है पहले एक छोटी से वक्र रेखा बना देनी है दूसरी रेखा से लेकर तीसरी रेखा तक फिर इसे उपर की और मोड लेते हुए एक गोला बना देना है और फिर ये गोले से जोड़ते हुए एक तीछी रेखा बना देनी है तीसरी रेखा से लेकर आखरी रेखा तक तो ये हो गया नौसे राजा और उपर की और क्या करेंगे हम आडी रेखा तो इसे प्रकार से चलो देखते हैं कि बिना बिंदू हो कि हम कैसे लिखेंगे यहाँ पर आपको एक बिंदू दिया गया है हमें यहाँ से सुरू करते हुए एक छोटी सी वक्र रेखा बना देनी है दूसरी रेखा से लेकर तीसरी रेखा तक फिर यहां से उपर की ओर एक गोला बनाना है छोटा सा और ये गोले से जोडते हुए एक तीछी रेखा बना देनी है इस प्रकार से दूसरी रेखा से लेकर आखरी रेखा तक और उपर की ओर क्या करेंगे आड़ी रेखा है ना बेलकुश सरल बच्चो तो एक बार ओर देखते हैं चलो क्या करेंगे बिंदू से शुरू करते हुए एक छोटी सी वक्र रेखा फिर उसे उपर की ओर मोल लेते हुए गोला बना देना है और फिर उसे नीचे की ओर ले जाते हुए तीछी रेखा बना देनी है और उप इस प्रकार से आपको रसे राजा लिखना है और जब भी आप रसे राजा लिखो तो क्या करना है बच्चो बोलते बोलते लिखना है क्या बोलना है रसे राजा रसे रत रसे रसी रस गुला इस प्रकार से बोलते बोलते आपको यह पूरा पन्ना कंप्लिट करना है ठीके झाल झाल झाल